हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। हमारी आज की कहानी का नाम है सलाह। देखिए समधन जी, नेहा को सब कुछ अच्छी तरह समझा बुझा कर यहाँ भेजिएगा। अच्छा होता जाड़े बाद ही आती। यहाँ पर मेरा बेटा उतावला हुआ जा रहा बच्चे के संग रहने के लिए। अब मेरे से ज़्यादा काम तो होता नहीं है, पता नहीं सब कैसे मैनेज होगा। आपको ही यहाँ बुला लेती, पर आप तो जानती ही हैं ये घर छोटा है, दो ही कमरे हैं, एक में आपकी बेटी रहती, दूसरे में मैं। सावित्री जी के बोल आशा जी को चुभ से रहे थे, पर बेटी की माँ को बोलने का मौका ही कहाँ मिलता है, वो बस हाँ हूँ ही कर सकती हैं। जी आप निश्चिंत रहें, नेहा को सब सिखा रही हूँ। पहला बच्चा है ना, थोड़ी परेशानी तो हमें आपको भी हुई थी, फिर सब कुछ धीरे धीरे आ ही जाता है। आशा जी ने कहा। हाँ वो तो है, पर बच्चे की सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी माँ को ही निभानी होती है ना, सावित्री जी ने कहा। औपचारिक बातचीत कर फोन रख दिया। नेहा देख बेटा, वहाँ जाकर सब कर तो लेगी ना, तेरी फिक्र मुझे खाए जा रही है। काम के धुन में तुम्हें खाने तक का होश नहीं रहता। अब नन्ही सी जान के लिए तुम्हें बहुत सावधानी से सब काम करने होंगे, खान पान पर विशेष ध्यान देना होगा। और तुम स्वस्थ रहोगी तो बाबू भी ठीक से रहेगा। आशा जी नेहा को समझाते हुए बोली, माँ एक बात तो तय है, तुम्हारे पास जितना आराम और सुकून है वो ससुराल में चाह कर भी नहीं हो सकता। वहाँ तो काम वाली तक सिखाते चलती मुझे। वो सालों से काम कर रही उधर, तो खुद को घर का हिस्सा ही मानती है। और फिर सासू माँ भी बात बात पर कहती रहती, इसको कहाँ आता होगा। ये सब हर दिन सुनकर ना माँ दिल बैठ जाता है। अब तक तो मैं अकेली ही थी, अब ये बाबू भी साथ होगा। उसकी मालिश, दूध और सबसे ज़रूरी उसकी नींद, कैसे होगा ये सब, देखना कितना भी कर लूँगी, ताने तो मिलेंगे ही। नेहा परेशान सी होकर बोली, बेटा देख, ये सब तो स्वभाव की बात होती है, कितनों की आदत होती है हर बात पर मीन मेख निकालने की। तुम्हें लगता है तुम सही हो तो ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। और रही बात कैसे होगा, जब सोच लोगी होगा तो ज़रूर होगा। आशा जी बेटी को समझाते हुए बोली। कुछ दिनों बाद नेहा बच्चे के साथ ससुराल पहुंच गई। जैसे उसे उम्मीद थी वैसा ही हो रहा था। बहू रानी बाबू कितना दुबला है, इसे अपना दूध क्यों नहीं पिलाती है? और ये क्या दिन भर डायपर में रखे रहती हो, अरे खोल कर रखा करो, धूप में ले जाओ तो कपड़े कम कर दो। घर पर काम करने वाली रूपा ने नेहा से कहना शुरू कर दिया। नेहा हूँ हाँ कर चुप्पी लगा लेती। आने जाने वाले लोगों ने भी अपनी तरफ से हिदायतें देने में जरा सी भी कोताही ना बरती। कहा था समधन जी से, बहू को सब सिखा कर भेजें, देखो जो बाबू को देखने आता तुम्हें सुनाकर चला जाता है। सावित्री जी नाराज होते हुए बोली। माँ एक बात कहूँ, बाबू अगर मेरी जिम्मेदारी है तो उसके लिए जो सही होगा मैं वही करूँगी। सबने अपने अपने हिस्से की सलाह देने में जरा भी कमी ना रखी, पर मैं अकेले कैसे सब करती हूँ मैं ही जानती हूँ।
मंजू चाची हमारी पड़ोसी, कल मैं जब छत पर मुन्ने को तेल लगा रही थी तो आश्चर्य करते हुए बोली, अरे वाह नेहा, तुम्हें तेल भी लगाना आता है, इसकी दादी नहीं लगाती हैं क्या? मेरी बहू तो मुझसे ही कहती थी पोते की मालिश को खुद ना करती ना सीखा उसने, पर तुम तो अच्छे से कर रही हो। माँ मुन्ने की परवरिश कैसे करनी वो मैं भी जान समझ रही हूँ। बोलने वाले का क्या है, वो कौन सा मेरी मदद को आते जो उनकी बातें सुनकर अपना मन दुखी करूँ। नेहा हर दिन के ताने और सलाह से परेशान हो चुकी थी और चुप रहने से हमेशा सुनते ही रहना पड़ता। इसलिए पहल करनी ज़रूरी है, ये सोचकर वो बोल पड़ी। ये सब सुनकर सावित्री जी को अपना समय याद आने लगा। वो भी तो चिढ़ती ही थी जब उनकी सासू माँ हिदायतें देती रहती थीं। मोहल्ले वाले भी जब तब आकर अपने सलाह से नवाजते रहते थे। तब वो भी तो यही सोचती थी, करना वही है जो मेरे बच्चों के लिए सही है, फिर नेहा को इतनी हिदायतें क्यों दे रही। ठीक है बहू, जैसा तुम्हें सही लगे करो, पर जहाँ कुछ समझ ना आए मुझसे पूछ लेना। जहाँ तक मालिश की बात है, मैंने खुद कभी अपने बच्चों की नहीं की, वो तो सासू माँ कर देती, कभी कभी मालिश वाली से करवा देती थी। तुम तो फिर भी सीख कर आई हो, कह सावित्री जी वहाँ से चली गईं। आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।